नमस्कार, विजन आईएएस के न्यूज़ टुडे के इस अंक में आप सभी का स्वागत है। इस अंक में हम आपके लिए लेकर आए हैं यूपीएससी परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण कुछ अहम खबरें। इस अंक के साथ मैं हूं दिव्या सिंह। आइए सबसे पहले बात करते हैं इस अंक की हेडलाइंस के बारे में। लोकसभा ने जैव विविधता संशोधन विधेयक 2021 पारित किया। सर्वोच्च न्यायालय ने राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों से मासिक धर्म स्वच्छता नीति पर जवाबी हलफनामा सौंपने का निर्देश दिया। संसदीय समिति के मुताबिक पुरावशेषों का दस्तावेज तैयार करने का कार्य बहुत धीमी गति से चल रहा है। केंद्र सरकार ने लोकसभा में बहुराज्य सहकारी सोसाइटी संशोधन विधेयक पारित किया और विश्वविद्यालय अनुदान आयोग ने उच्चतर शिक्षा संस्थानों के लिए संस्थागत विकास योजना तैयार करने के लिए दिशा निर्देश जारी किए। और आइए अब खबरों पर विस्तार से चर्चा करते हैं। इस अंक की सबसे पहली खबर है जैव विविधता से संबंधित। लोकसभा में जैव विविधता संशोधन विधेयक 2021 पारित कर दिया गया है। इस विधेयक को केंद्रीय पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने तैयार किया था। इसे पारंपरिक भारतीय चिकित्सा प्रणाली की प्रैक्टिस करने वाले चिकित्सकों की चिंताओं को दूर करने के लिए बनाया गया है। इन चिकित्सकों की शिकायत ये रही है कि उन्हें जैव विविधता अधिनियम के सख्त नियमों के कारण कई समस्याओं का सामना करना पड़ता है। ये विधेयक जैव विविधता अधिनियम 2002 में संशोधन करेगा। संशोधन पारंपरिक चिकित्सा प्रणाली से संबंधित घरेलू कंपनियों पर नियमों के अनुपालन का बोझ कम करेंगे। जैव विविधता अधिनियम के और भी कई उद्देश्य हैं, जैसे कि जैव विविधता का संरक्षण, जैविक संसाधनों के उपयोग से प्राप्त लाभों को निष्पक्ष और न्यायसंगत आधार पर साझा करना। संशोधन विधेयक के और भी कई मुख्य प्रावधान हैं, जैसे कि संहिताबद्ध पारंपरिक ज्ञान के उपयोगकर्ताओं और आयुष चिकित्सकों को स्थानीय समुदायों के साथ लाभ साझा करने से छूट प्रदान की गई है। अनुसंधान और जैव सर्वेक्षण गतिविधियों को लाभ साझाकरण आवश्यकताओं के दायरे से हटा दिया गया है। कई कृत्यों को गैर आपराधिक बना दिया गया है। नियमों के उल्लंघन के मामले में कारावास के स्थान पर जुर्माने का प्रावधान किया गया है। दंड निर्धारित करने के लिए संयुक्त सचिव स्तर के एक अधिकारी की नियुक्ति की जाएगी। इसके अलावा अनुसंधान, पेटेंट और वाणिज्यिक उपयोग सहित कई प्रकार के जैविक संसाधनों में अधिक विदेशी निवेश आकर्षित करने के लिए प्रावधान किए गए हैं। इस संशोधन का कई मायनों में महत्व है, क्योंकि ये औषधीय पादपों की खेती को प्रोत्साहित करके जंगली औषधीय पादपों पर दबाव को कम करने में मदद करेगा। इसके अलावा इससे भारतीय चिकित्सा प्रणाली को प्रोत्साहन मिलेगा। संयुक्त राष्ट्र जैव विविधता अभिसमय और इसके नागोया प्रोटोकॉल के उद्देश्यों से कोई समझौता किए बिना अनुसंधान, पेटेंट आवेदन प्रक्रिया आदि में तेजी लाने में मदद मिलेगी। इसके अलावा विधेयक से जुड़े मुद्दों की अगर हम बात करें तो लाभ साझा करने संबंधी प्रावधानों के निर्धारण में स्थानीय समुदायों की प्रत्यक्ष भूमिका को समाप्त कर दिया गया है। इसके अलावा ये संशोधन विधेयक केवल आयुष मंत्रालय को लाभ पहुंचाने पर लक्षित है और इससे बायोपायरेसी का मार्ग प्रशस्त होगा। सरकारी अधिकारी अपने विवेकाधिकार से जांच कर सकेंगे कि वे दंड निर्धारित कर सकेंगे।
सर्वोच्च न्यायालय ने राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों से मासिक धर्म स्वच्छता नीति पर जवाबी हलफनामा सौंपने का निर्देश दिया। इससे पहले सर्वोच्च न्यायालय ने केंद्र सरकार को स्कूलों में पढ़ने वाली लड़कियों के लिए मासिक धर्म स्वच्छता पर राष्ट्रीय नीति तैयार करने का निर्देश दिया था। मासिक धर्म स्वच्छता पर राष्ट्रीय नीति की जरूरत इसलिए है क्योंकि मासिक धर्म स्वच्छता को लेकर किशोरियों में जागरूकता बढ़ाने की जरूरत है। इसके अलावा ग्रामीण क्षेत्रों में रहने वाली किशोरियों को उच्च गुणवत्ता वाले सैनिटरी नैपकिन उपलब्ध कराने और उनका उपयोग बढ़ाने की जरूरत है। सैनिटरी नैपकिन का पर्यावरण के अनुकूल तरीके से सुरक्षित निपटान सुनिश्चित करना है। इसके अलावा स्कूलों में लड़कियों द्वारा बीच में ही पढ़ाई छोड़ देने की दर को कम करना है। मासिक धर्म स्वच्छता से जुड़ी कई चुनौतियां भी हैं। अभी भी इसे एक सामाजिक पाबंदी माना जाता है। मासिक धर्म की स्थिति में लड़कियों की गतिविधियों को सीमित कर दिया जाता है, जिससे उनका विकास बाधित होता है। स्कूलों और सार्वजनिक स्थलों पर शौचालय और सैनिटरी सुविधाओं की पर्याप्त व्यवस्था नहीं है। साथ ही मासिक धर्म से जुड़े उत्पादों की कीमतें ज्यादा होती हैं, जिन्हें उपेक्षित और गरीब लोग वहन नहीं कर सकते हैं और खराब आर्थिक स्थिति तथा अशिक्षा के कारण अस्वच्छ गतिविधियों का प्रसार होता है। भारत में मासिक धर्म स्वच्छता को बढ़ावा देने के लिए कई पहलें शुरू की गई हैं, जैसे कि ग्रामीण क्षेत्रों में 10 से 19 वर्ष की आयु वर्ग की लड़कियों के लिए राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के तहत मासिक धर्म स्वच्छता योजना की शुरुआत की गई है। सैनिटरी पैड वितरित करने के लिए केरल में शी पैड और ओडिशा में कुशी जैसी राज्य स्तरीय पहलें आरंभ की गई हैं। मासिक धर्म स्वच्छता प्रबंधन स्वच्छ भारत मिशन का एक अभिन्न अंग है। केरल और बिहार ने मासिक धर्म अवकाश नीति भी लागू की है। और आइए बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। एक संसदीय समिति के मुताबिक पुरावशेषों का दस्तावेज तैयार करने का कार्य बहुत धीमी गति से चल रहा है। परिवहन, पर्यटन और संस्कृति से संबंधित संसदीय स्थायी समिति ने एक रिपोर्ट प्रस्तुत की है। इस रिपोर्ट का शीर्षक है विरासतों की चोरी, भारतीय पुरावशेषों का अवैध व्यापार और हमारी मूर्त सांस्कृतिक विरासत की बरामदगी तथा सुरक्षा में आने वाली चुनौतियां। इस रिपोर्ट में ये कहा गया है कि राष्ट्रीय स्मारक और पुरावशेष मिशन यानी एन एम एम ए ने अपनी शुरुआत के बाद से अनुमानित कुल अट्ठावन लाख पुरावशेषों में से केवल सोलह लाख अस्सी हजार पुरावशेषों का ही दस्तावेज तैयार किया है, जो कि लगभग संपूर्ण का तीस प्रतिशत है। पुरावशेषों के दस्तावेजीकरण और राष्ट्रीय संग्रहालयों में इनके डिजिटलीकरण का कार्य अभी भी प्रगति पर है। पुरावशेषों के दस्तावेजीकरण में आने वाली कई चुनौतियां हैं, जैसे कि दस्तावेजीकरण एक विस्तृत, बोझिल और काफी समय लेने वाली प्रक्रिया है। ऐसा इसलिए है क्योंकि इसमें थ्री डी में दस्तावेज तैयार करने और पेट्रोलॉजी जैसी नवीन तकनीकों को शामिल किया गया है। राज्य प्रवर्तन एजेंसियों और भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के बीच समन्वय का अभाव है। इसके अलावा बजटीय आवंटन का पूरी तरह से उपयोग नहीं किया जा रहा है। साथ ही रिपोर्ट में ये भी कहा गया है कि समर्पित पेशेवर कार्यबल की भी कमी है। इस रिपोर्ट के तहत कई प्रमुख सिफारिशें की गई, जैसे कि चोरी हो चुके पुरावशेषों की बरामदगी के लिए एक समर्पित कल्चरल हेरिटेज स्क्वाड की स्थापना करनी चाहिए। पुरावशेषों की बरामदगी प्रक्रिया को सुचारू बनाने के लिए बहुविभागीय कार्यबल का गठन किया जाना चाहिए। एक समर्पित केंद्रीय क्षेत्र की योजना के तहत देश में पुरावशेषों का एक मास्टर डेटाबेस तैयार करने की जरूरत है। इसके अलावा मूर्त सांस्कृतिक विरासत का रिकॉर्ड बनाए रखने के लिए संबंधित एजेंसियों को प्रोत्साहित किया जाना चाहिए। राष्ट्रीय स्मारक और पुरावशेष मिशन की अगर हम बात करें तो इसे 2007 में केंद्रीय संस्कृति मंत्रालय ने आरंभ किया था। इसका उद्देश्य पुरावशेष और बहुमूल्य कलाकृति अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर में परिभाषित विविध भारतीय पुरावशेषों का डेटाबेस तैयार करना है। भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण इस मिशन की नोडल एजेंसी है। केंद्र सरकार ने लोकसभा में बहुराज्य सहकारी सोसाइटी संशोधन विधेयक पारित कर दिया है। ये विधेयक बहुराज्य सहकारी सोसाइटी अधिनियम 2002 में संशोधन करेगा। इस विधेयक को पारित करने का उद्देश्य है बहुराज्य सहकारी समितियों में गवर्नेंस को मजबूत करना, पारदर्शिता बढ़ाना, जवाबदेही तय करना और चुनावी प्रक्रियाओं में सुधार करना। विधेयक की मुख्य विशेषताओं की अगर हम बात करें तो इसमें सहकारी निर्वाचन प्राधिकरण का प्रावधान है। केंद्र सरकार बहुराज्य सहकारी समितियों की चुनाव प्रक्रिया के संचालन, पर्यवेक्षण, निर्देशन और नियंत्रण के लिए सहकारी निर्वाचन प्राधिकरण की स्थापना करेगी। सहकारी समितियों का एकीकरण किया जाएगा। प्रस्तुत विधेयक राज्य सहकारी समितियों को मौजूदा एमएससीएस में विलय करने की अनुमति देता है। एक आम बैठक में उपस्थित और मतदान करने वाले सहकारी समिति के कम से कम दो तिहाई सदस्यों को इस तरह के विलय की अनुमति देने के लिए एक प्रस्ताव पारित करना होगा। इसके अलावा रुग्ण सहकारी समितियों के लिए निधि का भी प्रावधान है। रुग्ण सहकारी समितियों के पुनरुद्धार के लिए सहकारी पुनर्वास, पुनर्निर्माण और विकास कोष यानी सीआरआरडीएफ की शुरुआत की गई है। एमएससीएस जो पिछले तीन वित्तीय वर्षों से लाभ में है, वे कोष को वित्त पोषित करेंगे। इसके अलावा सरकारी शेयरधारिता के मोचन पर भी प्रतिबंध लगाया गया। एमएससीएस में केंद्र और राज्य सरकारों द्वारा धारित किसी भी शेयर को उनकी पूर्व स्वीकृति के बिना नहीं भुनाया जा सकता। इसके अलावा शिकायतों के निवारण की अगर हम चर्चा करें तो केंद्र एमएससीएस के सदस्यों के संबंध में की गई शिकायतों की जाँच करने और तीन महीने के भीतर प्रक्रिया को पूरा करने के लिए क्षेत्रीय अधिकार क्षेत्र में एक या अधिक सहकारी लोकपाल नियुक्त करेगा। बहुराज्य सहकारी समितियां ऐसी सहकारी समितियां होती हैं जिनकी गतिविधियां केवल एक राज्य तक ही सीमित नहीं होती हैं। ये एक से ज्यादा राज्यों में व्यक्तियों के हितों की पूर्ति करती हैं। राष्ट्रीय कृषि सहकारी विपणन संघ, भारतीय किसान उर्वरक सहकारी लिमिटेड यानी कि इफ्को, अमूल, ब्रिटिश काउंसिल आदि इसके कुछ प्रमुख उदाहरण हैं। और अगला टॉपिक है शिक्षा जगत से। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग ने उच्चतर शिक्षा संस्थानों के लिए संस्थागत विकास योजना IDP तैयार करने के लिए दिशा निर्देश जारी किए हैं। राष्ट्रीय शिक्षा नीति एनईपी 2020 IDP के महत्व को स्वीकार करती है और ये सिफारिश करती है कि प्रत्येक संस्थान को एक रणनीतिक IDP यानी संस्थागत विकास योजना का निर्माण करना चाहिए। इसी को देखते हुए UGC ने प्रत्येक उच्चतर शिक्षा संस्थान के लिए अपने स्वयं के IDP का निर्माण करने के लिए दिशा निर्देश विकसित किए हैं। IDP की जरूरत इसलिए भी है क्योंकि ये स्वीकारोक्ति से उत्पन्न होती है, क्योंकि एक समान मानदंड सभी पर लागू नहीं हो सकते हैं और इसका कारण ये है कि प्रत्येक उच्चतर शिक्षा संस्थान को आगे बढ़ने के लिए एक अलग उपाय की जरूरत होती है। UGC का ये मानना है कि IDP को एक ऐसा एकीकृत दृष्टिकोण प्रतिबिंबित करने की जरूरत है जो संस्थान के विजन, मिशन, संदर्भ, जीवन चक्र चरण, स्थान, चरित्र और आकांक्षाओं के प्रति सचेत हो। इस फ्रेमवर्क में कई दिशा निर्देश हैं, जैसे कि भौतिक आधारभूत अवसंरचनाओं का विकास, विश्वविद्यालय के अलग अलग स्कूल्स और विभागों की शैक्षणिक एवं अनुसंधान गतिविधियों के अनुसार किया जाना चाहिए। उच्चतर शिक्षा संस्थानों को सिखाने और अध्यापन की अपेक्षित विधाओं के साथ एक रोड मैप विकसित करना होगा और इसके लिए डिजिटल यूनिवर्सिटी की ओर कदम बढ़ाने के लिए सूचना और संचार प्रौद्योगिकी तथा वर्चुअल प्रौद्योगिकी का उपयोग करना चाहिए। बहुत उच्च प्रभाव वाले अनुसंधान और योगदान को मान्यता देने के लिए फैकल्टी मेंबर के लिए एक त्वरित पदोन्नत प्रणाली का प्रस्ताव किया गया है। इसमें कहा गया है कि कुल आवश्यक फैकल्टी में से 50 प्रतिशत अनुबंधात्मक यानी निश्चित अवधि के लिए या फिर किसी पेशे तथा उद्योग से हो सकते हैं। प्रत्येक उच्चतर शिक्षा संस्थान को UGC द्वारा निर्धारित फैकल्टी छात्र अनुपात को बनाए रखने की जरूरत है। और आइए अब चर्चा करते हैं कुछ अन्य महत्वपूर्ण सुर्खियों पर। डीएनए प्रौद्योगिकी प्रयोग और अनुप्रयोग विनियमन विधेयक 2019 वापस लिया गया। विधेयक में कुछ व्यक्तियों की पहचान स्थापित करने के लिए डीएनए प्रौद्योगिकी के उपयोग के विनियमन का प्रावधान किया गया था। डीएनए डीऑक्सी राइबोन्यूक्लिक एसिड को कहा जाता है। ये आनुवंशिक जानकारी का वाहक है। इस विधेयक से कई प्रमुख चिंताएं जुड़ी हुई हैं, जैसे कि वर्तमान में भारत में बहुत सीमित स्तर पर डीएनए परीक्षण किया जा रहा है। डीएनए एकत्र करने वाली प्रयोगशालाओं के मानकों की निगरानी या विनियमन नहीं किया जाता है। इसके अलावा डीएनए से जुड़ी जानकारी बेहद संवेदनशील होती है, जो कि इसके दुरुपयोग की आशंका पैदा करती है। इस कानून का नस्लीय प्रोफाइलिंग के लिए इस्तेमाल किए जाने की संभावना है। नागालैंड में शहरी स्थानीय निकायों में महिला आरक्षण। सर्वोच्च न्यायालय ने केंद्र और नागालैंड सरकार दोनों से शहरी स्थानीय निकाय चुनावों में महिलाओं के लिए आरक्षण को लागू नहीं करने का कारण पूछा। इससे पहले उन्नीस के संविधान संशोधन के अनुरूप महिलाओं के आरक्षण के लिए 2006 में नागालैंड नगर पालिका अधिनियम 2001 में संशोधन किया गया था। महिला आरक्षण के कार्यान्वयन में चुनौतियां इसलिए भी हैं क्योंकि नागा जनजातीय निकाय यूएलबीज में महिलाओं के आरक्षण का विरोध कर रहे हैं। उनके मुताबिक ये संविधान के अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर ए द्वारा गारंटीकृत उनके विशेषाधिकारों का उल्लंघन होगा। नागा जनजातियों की पितृसत्तात्मक सामाजिक सांस्कृतिक परंपराएं और प्रथागत कानून महिलाओं द्वारा निर्णय लेने को प्रतिबंधित करते हैं। और अगला टॉपिक है अनुसूचित जनजाति में जोड़े गए समुदायों के बारे में। राज्यसभा ने संविधान अनुसूचित जनजाति आदेश 1950 में संशोधन करने के लिए एक विधेयक पारित किया है। इसका उद्देश्य छत्तीसगढ़ की अनुसूचित जनजातियों की सूची में कुछ समुदायों को शामिल करना है। शामिल किए जाने वाले समुदाय हैं धनुहार, धनुवार, किसान, सौंद्रा, सौरा और बिछिया तथा पंडो समुदाय के तीन देवनागरी संस्करण। संविधान के अनुच्छेद 342 के मुताबिक राष्ट्रपति को ये शक्ति प्रदान की गई है कि वो किसी राज्य या संघ शासित प्रदेश के संबंध में अनुसूचित जनजातियों को निर्धारित करे। वो संबंधित राज्य के राज्यपाल के साथ परामर्श करने के बाद आदेश जारी करता है। संसद कानून द्वारा किसी जनजाति या जनजाति समुदाय को अधिसूचना में विनिर्दिष्ट अनुसूचित जनजातियों की सूची में शामिल कर सकेगी या फिर बाहर भी कर सकेगी।
अगला टॉपिक है व्यापार निपटान चक्र। भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड सेबी ने कहा है कि वो भारत के स्टॉक एक्सचेंज में लेन देन के वास्तविक समय आधारित निपटान यानी टी प्लस जीरो निपटान चक्र पर कार्य कर रहा है। टी प्लस जीरो चक्र लागू होने के बाद शेयर बेचने वाले निवेशकों को तुरंत धन का हस्तांतरण किया जा सकेगा। निपटान एक दो तरफा प्रक्रिया है जिसमें निपटान तिथि पर धन और प्रतिभूतियों का हस्तांतरण शामिल होता है। वर्तमान में भारतीय शेयर बाजार टी प्लस वन निपटान चक्र का पालन कर रहा है। टी प्लस वन के तहत व्यापार से संबंधित निपटान लेन देन पूरा होने के एक दिन या 24 घंटे के भीतर संपन्न करना होता है। इसका लाभ ये है कि ये परिचालन दक्षता में वृद्धि करता है, धन प्रेषण में तेजी लाता है, जिससे कि शेयर बाजार सहभागियों के लिए आसानी होती है। व्हाइट लेबल एटीएम। ये एटीएम्स गैर बैंकिंग संस्थाओं द्वारा स्थापित, उनके स्वामित्व के अधीन और उनके द्वारा ही संचालित होते हैं। एनबीएफसी संस्थाओं द्वारा स्थापित एटीएम संचालकों को भारतीय रिजर्व बैंक ने भुगतान और निपटान प्रणाली अधिनियम 2007 के तहत प्राधिकृत किया है। इससे बैंकिंग सेवाओं को विशेष रूप से छोटे शहरों और ग्रामीण क्षेत्रों में पहुंचाने में मदद मिलती है। साथ ही इससे वित्तीय समावेशन को भी बढ़ावा मिलता है। एटीएम के और भी कई प्रकार हैं, जैसे ब्राउन लेबल एटीएम, ये सेवा प्रदाताओं द्वारा प्रबंधित हैं। इन्हें बैंकों के लिए लगाया या संचालित किया जाता है। ग्रीन लेबल एटीएम कृषि लेन देन की सुविधा प्रदान करने वाले एटीएम्स होते हैं। अगला टॉपिक है उड़े देश का आम नागरिक उड़ान 5.2। नागर विमानन और इस्पात मंत्री ने क्षेत्रीय कनेक्टिविटी योजना उड़ान 5.2 लॉन्च की। इसे देश के दूर दराज तथा प्रादेशिक क्षेत्रों में कनेक्टिविटी को और अधिक बढ़ाने के लिए शुरू किया गया। इसके तहत वन ए यानी 9 से कम सीटें और श्रेणी एक के तहत 20 से कम सीटों जैसे छोटे विमानों के माध्यम से लास्ट माइल कनेक्टिविटी प्राप्त की जा सकेगी। उड़ान योजना एक बाजार संचालित योजना है। इसका उद्देश्य इस्तेमाल से रहित और कम इस्तेमाल वाले हवाई अड्डों से क्षेत्रीय हवाई संपर्क को बढ़ाना और हवाई यात्रा को किफायती बनाना है। इसे राष्ट्रीय नागर विमानन नीति 2016 की समीक्षा के आधार पर तैयार किया गया है। फुल रिजर्व बैंकिंग ये एक ऐसी बैंकिंग प्रणाली है जहां बैंकों को मांग जमा के रूप में ग्राहकों से प्राप्त धन को उधार देने की अनुमति नहीं होती है। इसे 100% रिजर्व बैंकिंग के रूप में भी जाना जाता है। इस मामले में बैंक केवल जमाकर्ताओं के धन के संरक्षक के रूप में कार्य करते हैं। बैंक जमाकर्ताओं के धन को सुरक्षित रखने के लिए दी जाने वाली सेवाओं के बदले जमाकर्ताओं से शुल्क वसूल सकते हैं। इसका उद्देश्य ये सुनिश्चित करना है कि बैंक जमाकर्ताओं की रिडेम्पशन डिमांड्स को सफलतापूर्वक पूरा कर सके। इस तरह से सभी जमाकर्ताओं द्वारा एक साथ निकासी की मांग करने पर भी बैंक रन जैसी स्थिति से बचा जा सकता है। बैंक रन वो स्थिति होती है जब बैंक के दिवालिया होने के डर से ग्राहकों द्वारा अपनी जमा राशि निकाल ली जाती है।
अगला टॉपिक है सिल्वो पाश्चर प्रणाली। सिल्वो पाश्चर प्रणाली चरागाह भूमि में अत्यधिक तापमान और चरम पवनों के खिलाफ एक बफर के रूप में कार्य करती है। इसका उद्देश्य पशुधन के लिए अनुकूल वातावरण उपलब्ध कराना है। ये कृषि वानिकी से संबद्ध एक पद्धति है। ये वृक्षों, चारे और जानवरों के लाभों को पारस्परिक रूप से सहायक तरीके से एकीकृत करती है। इस प्रणाली का विकास खुली चरागाह भूमि में वृक्ष लगाकर किया जाता है। सिल्वो पाश्चर प्रणाली मिट्टी की उर्वरता में सुधार करने, पशुधन में गर्मी के प्रभावों को कम करने और वन्य जीव विविधता को बढ़ाने में मदद करती है। इस प्रणाली में लगाए गए वृक्ष प्राकृतिक कार्बन सिंक के रूप में कार्य करते हैं और स्थानीय जलवायु परिस्थितियों को नियंत्रित करते हैं। अगला टॉपिक है Nipah virus. National Institute of Virology को कुछ राज्यों या केंद्र शासित प्रदेशों में चमगादड़ों की आबादी में निपाह वायरस के प्रसार का प्रमाण मिला है। एनआईवी भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद के अधीन है। निपाह वायरस एक जूनोटिक वायरस है, जो कि एक आरएनए वायरस है। ये वायरस मनुष्यों में अपने नेचुरल होस्ट के माध्यम से फैलता है या फिर संक्रमित लोगों तथा दूषित भोजन के सीधे संपर्क में आने से फैलता है। ये मनुष्यों में घातक श्वसन और मस्तिष्क संबंधी संक्रमण का कारण बनता है। टेरोपोडिडे कुल के फलाहारी चमगादड़ एनआईवी के नेचुरल होस्ट हैं। मनुष्यों या जानवरों के लिए इसके खिलाफ कोई इलाज या टीका उपलब्ध नहीं है। और अगला टॉपिक है कारगिल विजय दिवस। 26 जुलाई 1999 को भारतीय सेना ने कारगिल में उन सभी भारतीय चौकियों पर दोबारा अधिकार कर लिया था, जिन पर पाकिस्तान की सेना ने कब्जा कर लिया था। भारतीय सेना ने कारगिल जिले के द्रास, काकसर, बटालिक और तुर्तुक सेक्टर्स में 12,000 फीट से अधिक ऊंचाई पर युद्ध लड़ा था। और आइए अब चर्चा करते हैं सुर्खियों में रहे स्थलों के बारे में। चाड, जिसकी राजधानी एनजमेना है। चाड पश्चिम और मध्य अफ्रीका में सबसे अधिक संख्या में शरणार्थियों को आश्रय देता है। यह उत्तर मध्य अफ्रीका में एक स्थल रुद्ध देश है। यह उत्तर में लीबिया से, पूर्व में सूडान से और दक्षिण में मध्य अफ्रीकी गणराज्य से तथा पश्चिम में कैमरून, नाइजीरिया और नाइजर से घिरा हुआ है। चाड की सबसे ऊंची चोटी है माउंट कौसी। इसे एमी कौसी भी कहा जाता है। ये एक विलुप्त ज्वालामुखी है। यहाँ की प्रमुख नदियां हैं चारी और लोगोन। प्रमुख झीलें हैं चाड झील। चाड झील नाइजीरिया, नाइजर, चाड और कैमरून के संगम पर स्थित है। ये एक अर्ध मरुस्थलीय देश है जो सोने और यूरेनियम से समृद्ध है। और अगला महत्वपूर्ण स्थल है ग्रीस। इसकी राजधानी है एथेंस। ग्रीस के द्वीप रोड्स और कोर्फू कम से कम पिछले 48 घंटों से वनाग्नि का सामना कर रहे हैं। ग्रीस बाल्कन प्रायद्वीप का सबसे दक्षिणी देश है। ग्रीस का प्रमुख जल निकाय है पूर्व में एजियन सागर, दक्षिण में भूमध्य सागर और पश्चिम में अवस्थित आयोनियन सागर। ग्रीस की स्थलीय सीमाएं अल्बानिया, बुल्गारिया, तुर्की और मैसेडोनिया गणराज्य से लगती हैं। वहीं समुद्री सीमाएं साइप्रस, मिस्र, इटली और लीबिया से लगती हैं। ग्रीस की सबसे ऊंची चोटी है माउंट ओलंपस और प्रमुख नदियां हैं हलिया कमोन और अली कमोन और यहाँ की जलवायु भूमध्य सागरीय है। इसके साथ ही ये अंक समाप्त होता है। अगले अंक में फिर मुलाकात होगी कुछ अन्य महत्वपूर्ण खबरों के साथ। तब तक अपने लक्ष्य के लिए तत्पर रहिए और अगर आपको हमारा कंटेंट अच्छा लगता है तो इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। और अब हमें यानी Vision IAS की पूरी टीम को दीजिए इजाजत। नमस्कार।